Hello friends, welcome to ps art. I am Leena Jain. For learning Photoshop from basics to advance, please subscribe to this channel and press the bell icon.
आज का हमारा टॉपिक है how to create split colour text in Photoshop. तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले फाइल मेन्यू में जाएंगे, न्यू पे क्लिक करना है और यहाँ पे विड्थ 1280 रखेंगे, हाइट 720 रखा हुआ है, पिक्सल्स में ही रखेंगे, रिजोल्यूशन 72 रखेंगे, colour mode RGB colour selected है, बैकग्राउंड कंटेंट्स व्हाइट सिलेक्टेड है। इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे। अब इसे स्क्रीन में फिट करने के लिए कंट्रोल की को होल्ड करते हुए जीरो की प्रेस करना है और अब यहाँ पे टेक्स्ट टाइप करना है, तो इसके लिए यहाँ से टाइप टूल सिलेक्ट कर लेंगे और फॉन्ट आप यहाँ पे देख सकते हैं, टाइमलाइन करके जो फॉन्ट है वो यूज कर रही हूँ। आप चाहे तो कोई भी फॉन्ट यूज कर सकते हैं। तो जो भी फॉन्ट यूज करना है उसे सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे फॉन्ट आपको थोड़ा मोटा यूज करना है और अब यहाँ पे क्लिक करेंगे और टेक्स्ट टाइप कर लेंगे। मैं यहाँ पे टाइप कर लूंगी स्प्लिट। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करना है। अब हमें टेक्स्ट की साइज बढ़ानी है तो कंट्रोल की को होल्ड करते हुए टी की प्रेस करना है और फिर ऑल्ट और शिफ्ट की को होल्ड करते हुए इसे ड्रैग करेंगे कॉर्नर से बाहर की तरफ और इसे यहाँ पे सेट कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे। अब हमें टेक्स्ट में ग्रेडियंट कलर देना है, तो इसके लिए टेक्स्ट वाली लेयर पे राइट क्लिक करेंगे और फिर यहाँ ब्लेंडिंग ऑप्शंस पे क्लिक करना है और यहाँ से ग्रेडियंट ओवरले करके जो ऑप्शन है इसे सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे ब्लेंड मोड नॉर्मल रखना है, ओपेसिटी 100% रखेंगे और ग्रेडियंट कलर चेंज करना है तो इसके लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ से ब्लैक व्हाइट ग्रेडियंट सिलेक्ट कर लेंगे जो कि पहले से ही अवेलेबल होता है। यहाँ पे उसको सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे नाम लिखा हुआ आ जाएगा, आप देख सकते हैं ब्लैक व्हाइट। अब हमें ब्लैक की जगह दूसरा कलर देना है तो इसके लिए लेफ्ट वाले कलर स्टॉप को सिलेक्ट कर लेंगे और फिर यहाँ पे क्लिक करना है और अब यहाँ पे हैश कोड टाइप कर लेंगे three B three two eight one. इसके बाद ओके पे क्लिक करना है और अब व्हाइट कलर की जगह दूसरा कलर देना है तो राइट वाले कलर स्टॉप को सिलेक्ट कर लेंगे और फिर यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे हैश कोड टाइप कर लेंगे nine three B seven E C. इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे और अब लेफ्ट वाले कलर स्टॉप को ड्रैग करेंगे और 50% लोकेशन पे लाके इसे ड्रॉप करना है। अभी लोकेशन आप देख सकते हैं 43% है, तो यहाँ पे मैं 50% टाइप कर लूंगी। तो आप देख सकते हैं ये कलर स्टॉप 50% लोकेशन पे सेट हो गया। अब हम राइट वाले कलर स्टॉप को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे 50% टाइप कर लेंगे क्योंकि हमें भी इसे यहाँ पे सेट करना है 50% पे। तो आप देख सकते हैं राइट वाला कलर स्टॉप भी 50% लोकेशन पे सेट हो गया। अब हमें इस ग्रेडियंट को सेव करना है। इसे सेव करना आपको बिल्कुल भी नहीं भूलना है। तो यहाँ पे आपको जो भी नाम देना है इस ग्रेडियंट को वो दे सकते हैं। तो मैं यहाँ पे इसे नाम दे दूंगी स्प्लिट कलर और फिर यहाँ न्यू पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं ये नया ग्रेडियंट यहाँ पे सेव हो गया। इसके बाद ओके पे क्लिक करना है और अब इसे सेंटर में सेट कर लेंगे।
ये इस तरह से सेट करने के बाद आपको यहाँ स्टाइल में लीनियर रखना है, एंगल 90 डिग्री रखेंगे और स्केल की वैल्यू 100% रखेंगे। इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे और अब बैकग्राउंड वाली जो लेयर है इसे सेलेक्ट कर लेंगे। अब हमें बैकग्राउंड में भी ग्रेडियंट देना है तो इसके लिए एडजस्टमेंट में जाना है और यहाँ से ग्रेडियंट का ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे और फिर यहाँ ग्रेडियंट बॉक्स पे क्लिक करना है और यहाँ से ये वाला ग्रेडियंट सिलेक्ट कर लेंगे, स्प्लिट कलर जो कि हमने सेव करा था। इसके बाद ओके पे क्लिक करना है। यहाँ पे स्टाइल में लीनियर ही रखना है, एंगल 90 डिग्री रखेंगे और स्केल की वैल्यू 100% रखना है और यहाँ पे आपको रिवर्स को चेक करना है और अब इसे यहाँ पे सेट कर लेंगे सेंटर में। सेंटर में सेट हो जाए इसके बाद ओके पे क्लिक करना है। आप देख सकते हैं हमारा स्प्लिट कलर टेक्स्ट कंप्लीट हो गया है, लेकिन अगर आप इसका कलर चेंज करना चाहे तो वो भी कर सकते हैं। इसके लिए टेक्स्ट वाली जो लेयर है उसको सिलेक्ट कर लेंगे और फिर एडजस्टमेंट में जाना है और यहाँ से ह्यू एंड सैचुरेशन का जो ऑप्शन है इसे सेलेक्ट करेंगे और फिर यहाँ से सैचुरेशन की वैल्यू बढ़ानी है, 100 कर लेंगे और अब इसे यहाँ से राइट में ड्रैग करेंगे। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे कलर चेंज हो रहे हैं। तो जो भी कलर आपको रखना है वो रखने के बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे। अब ये कंप्लीट हो चुका है। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही।
So friends, I hope you like this video. If you are a new visitor, then please subscribe to this channel and press the bell icon.